बच्चों, आज हम इस वीडियो के अंदर class tenth subject social science यानी सामाजिक विज्ञान का पाठ बारह, जिसका नाम है भारत खनिज एवं शक्ति के संसाधन, यानी भारत के अंदर कौन-कौन से खनिज एवं शक्ति के संसाधन पाए जाते हैं, उसके विषय में विस्तृत जानकारी हम यहाँ पे प्राप्त करने वाले हैं। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। यहाँ पे पहला प्रस्तावना, आदि मानव की आवश्यकताएं मर्यादित थी, यानी जो आदि मानव जो थे पुराने जमाने में, उनकी जो आवश्यकताएं थी, यानी जो चीज वस्तु जो थी उनको जो, जो जरूरत की थी वो सब एकदम मर्यादित थी। उस समय वह मात्र जीवन टिकाए रखने के लिए ही कार्य करता था। मनुष्य, मनुष्य ने विकास के शिखर जीते हैं। मनुष्य की जो विकास गाथा में खनिज संसाधनों का बहुत बड़ा योगदान है। खनिज प्राकृतिक संसाधन है, यानी प्रकृति के द्वारा जो प्राप्त होने वाली चीज वस्तु उसे हम संसाधन कहते हैं, प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। मनुष्य की विकास यात्रा को कई चरणों में बांट दिया गया है, जैसे कि पाषाण युग, ताम्र युग, कांस्य युग, लोह युग एवं आधुनिक समय अर्थात अणुयुग माना गया है। पाषाण युग में मनुष्य शिकार के लिए पत्थरों का उपयोग करता था, जो आज आकाशवाणी उड्डयन करने लगा है। मतलब पाषाण युग के समय मनुष्य शिकार करने के लिए पत्थर का उपयोग करता था, लेकिन आज क्या करता, आकाशवाणी उड्डयन करने लगा है मनुष्य, यानी इतनी तरक्की हो गई है। मनुष्य का खनिजों के साथ प्रगाढ़ एवं पुराना संबंध है। प्रगाढ़ यानी बहुत पुराना एकदम, जिसको कि गांठ ऐसा कोई खोल ना सके ऐसा। वर्तमान समय में खनिज राष्ट्र में आर्थिक विकास की रीढ़ की हड्डी मानी जाती। यूएस एवं रूस खनिज खनिज के योग्य उपयोग के कारण विश्व की महासत्ताएं बनी हैं। यानी यूएस यानी जो अमेरिका जो है वो, और साथ ही यहाँ पर जो रूस जो है वो, यूएस और रूस जो है ये दोनों ही खनिज का उपयोग करने के कारण ही विश्व में महासत्ताएं बनी हैं। दोनों राष्ट्र खनिजों के वैविध्य एवं समृद्ध से संपन्न है। मतलब ये दोनों जो राज्य, जो देश जो है ये, ये मतलब खनिज से एकदम पूर्ण रूप से संबंध, संपन्न है, भरे हुए हैं। हमारे देश में भी खनिज के विपुल भंडार होने पर भी लंबे समय से गुलामी एवं तकनीकी ज्ञान के अभाव में आर्थिक विकास कम हुआ है। यानी हमारा भारत देश जो है, भारत देश के अंदर भी खनिज के विशाल भंडार पाए गए हैं। साथ ही हमारा जो भारत देश है वो गुलामी और जो अंग्रेजों की चपेट के कारण, अर्थात दूसरा हम कह सकते हैं कि तकनीकी ज्ञान हमारे कम होने के कारण हमारे देश में आर्थिक विकास जो है वो कम हुआ है।
आगे बच्चों हमें टॉपिक दिया यहाँ पे खनिज, तो खनिज के विषय में विस्तृत जानकारी हम प्राप्त करेंगे। उसके बाद खनिज का वर्गीकरण यानी कितने भागों में बांटा गया है वो भी हम विस्तृत यहाँ पे पढ़ेंगे। प्राकृतिक अकार्बनिक क्रियाओं से तैयार निश्चित यानी निश्चित रासायनिक संरचनात्मक वाले पदार्थ को खनिज कहा जाता है। तो बच्चों यहाँ पे हमने खनिज की डेफिनेशन देखी, यानी प्राकृतिक अकार्बनिक क्रियाओं से, यानी प्राकृतिक रूप से बने, लेकिन कैसे, अकार्बनिक क्रिया से जो तैयार निश्चित रासायनिक संरचना वाले पदार्थ को हम खनिज कहते हैं। खनिज पृथ्वी के गर्भ में अनंत काल यानी बहुत लंबे समय से चली आ रही एक अजैविक प्रक्रिया का एक रिजल्ट होता है, परिणाम होता है। पृथ्वी के चट्टानों में अजैविक प्रक्रिया के कारण बने निश्चित रासायनिक सामान गुणी संरचना विशिष्ट अणुरचना वाले ठोस प्रवाही या वायु स्वरूप में पद, वायु स्वरूप के पदार्थों को खनिज कहा जाता है। ये दूसरी डेफिनेशन हमने देखी खनिज की। ये ठोस स्वरूप में लोहा, मैग्नीज, सोना, चांदी इत्यादि खनिज एवं प्रवाही के रूप में पारा, पेट्रोलियम एवं वायु स्वरूप में प्राकृतिक गैस का समावेश होता है। तो बच्चों यहाँ पे हमने देख लिया टोटल हमें जो खनिज जो होते हैं वो तीन, तीन तरह से प्राप्त होते हैं, यानी ठोस में भी और लिक्विड में भी और दूसरा हम गैस में भी, यानी तीनों स्वरूप में हम क्या करते हैं, तीनों अवस्था में हम खनिज को प्राप्त करते हैं। उसके नाम भी दे दिए कौन कौन से स्वरूप में मिलते हैं, कौन कौन सी चीजें। पृथ्वी के गर्भ में से किस प्रकार की खनिज मिलेंगे, इसका आधार पृथ्वी की पपड़ी की संरचना किस प्रकार की हुई है, यानी पृथ्वी की जो सतह की जो संरचना जो है, वो रचना जो है वो किस प्रकार हुई है, उस पर से उसका अंदाजा लगाया जाता है। जैसे कि आर्नेम चट्टानों से लोहा, तांबा, जस्ता, सोना एवं चांदी ऐसे खनिजें मिलती हैं, जबकि प्रस्तर चट्टानों में से ऊर्जा के खनिज कोयला, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस की प्राप्ति होती है, जबकि स्लेट, संगमरमर एवं हीरा जो है वो रूपांतरित चट्टानों से मिलता है। आगे बच्चों हम देखते हैं यहाँ पे खनिजों का वर्गीकरण। तो बच्चों यहाँ पे खनिजों का वर्गीकरण दिया तो टोटल तीन भागों में बांटा गया है। तो पहला यहाँ पे धातु में खनिज और दूसरा कह सकते हैं अधातु यानी धातु वाली खनिज और तीसरा अधातु वाली खनिज। और चौथा दिया यहाँ पे संचालन शक्ति के लिए उपयोग किए जाने वाले खनिज, जैसे कौन कौन से, कोयला, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, यूरेनियम, थोरियम। तो ये सब जो है वो ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए इन खनिजों का उपयोग किया जाता है, इसलिए इसे कहा जाता है शक्ति संचालन के लिए उपयोग किए जाने वाले खनिज। उसके बाद धातु में खनिज के टोटल चार प्रकार यहाँ पे देखते हैं। पहला कीमती धातु में खनिज, यानी कीमती धातु में कौन कौन का समावेश होता है, तो सोना, चांदी, प्लेटिनम, ये तीनों बहुत ही कीमती यानी महंगी धातु है। उसके बाद हल्की यानी जो वजन में हल्की हो ऐसे खनिज कौन कौन सी धातु वाली, तो मैग्नीशियम है, बॉक्साइड है, उसके बाद टिटानियम है। उसके बाद सामान्य उपयोग की जाने वाली खनिज कौन कौन सी, जैसा हमारे घर में भी होता है, लोहा, तांबा, शीशा, जस्ता, कलई और निकल, ये जो है वो सामान्य उपयोग की जाने वाली जो हर इंसान यूज करते हैं ऐसी खनिज है।
उसके बाद आगे दिया मिश्र धातु स्वरूप में उपयोगी की जाने वाली खनिज, तो क्रोमियम, मैग्नीज, उसके बाद टंगस्टन यानी वेनेडियम, ये जो चार धातु जो है ये मिश्र धातु यानी मिलाकर बनाई जाती है। एल्यूमिनियम वगैरह भी आप इसी में कह सकते हो। उसके बाद आगे हमें दूसरा प्रकार दिया अधातु में खनिज, यानी ऐसे कौन से धातु हैं जो अधातु हैं, ठीक है, जो धातु नहीं होगी वो क्या होगी, अधातु होगी। तो जैसे चूने का पत्थर, उसके बाद एस्बेस्टॉक, उसके बाद अभ्रक, फ्लोस फ्लोरिस्पार, जिप्सन यानी चिरोड़ी और सल्फर, हीरा। तो ये सारे जो हैं ये क्या है, अधातुमय खनिज का, खनिज के अंदर इनका समावेश होता है। आगे टॉपिक हमारा आता है लोहा यानी अयस्क आयरन। लोहा आधुनिक विश्व के औद्योगिक विकास का आधारभूत खनिज जो है वो माना जाता है। आल्पिन से लेकर बड़े यंत्र, मोटर गाड़ियां, जहाज, रेलवे पुल, मकान एवं शस्त्रों बनाने के लिए इसका व्यापक उपयोग होता है लोहा का। यह सस्ता, मजबूत और टिकाऊ भी है। अधिकतर राष्ट्रों में सरलता से मिलता है। इसका अन्य धातुओं से मिल जाने पर इसका गुणधर्म होने के कारण यह महत्वपूर्ण खनिज माना जाता है, यानी इसको मिश्र करके भी हम बना सकते हैं, ठीक है। तो ये लोहे का ये बहुत बड़ा बच्चों यहाँ पे हमारा एक प्रॉफिट है। आगे देखते हैं तो लोहा अशुद्ध स्वरूप में मिलता है। इससे कच्ची धातु को शुद्ध करने के लिए कॉक एवं चूने के पत्थर के साथ विशाल भट्टी में तपाकर इसे गलाया जाता है और इसे ढलुआ लोहा भी कहा जाता है, यानी जो गलाकर उसको मतलब शुद्ध करते हैं तब इसे ढलुआ लोहा भी कहा जाता है। एवं इसमें से कार्बन तत्व दूर करने पर लोहा मिलता है, जिसे ढलई का लोहा भी कहा जाता है। यानी जो अशुद्ध धातु जो होता है उसे गलाकर उसमें से कार्बन तत्व को दूर किया जाता है, तब जाकर लोहा मिलता है, जिसे ढलई का लोहा भी कहा जाता है। भारत में मिलने वाले लोहे की कच्ची धातु के कुल चार प्रकार हैं। पहला हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट और सीटेराइट, इस तरह कुल चार प्रकार हैं। भारत में सर्वाधिक लोहा जो होता है वो कर्नाटक राज्य में से मिलता है। इसके बाद क्रमशः उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश से प्राप्त होता है। इसके उपरांत गोवा, राजस्थान, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल, उत्तर प्रदेश, असम आदि राज्यों में भी लोहा हमें प्राप्त होता है, लेकिन सबसे ज्यादा हमें कर्नाटक राज्य से लोहा प्राप्त होता है। अगला बच्चों धातु दिए यहाँ पे मैग्नीज दिया गया। मैग्नीज या लोहा फौलाद उद्योग के लिए महत्वपूर्ण धातु माना जाता है। किसके लिए? लोहा फौलाद उद्योग के लिए। आगे बच्चों हमें दिया गया है इसका जो यहाँ पे ज्यादातर उपयोग जो है ये मुख्य लोहा लोहे में से फौलाद बनाने में होता है। यानी इसका मुख्य उपयोग क्या है? लोहे में से फौलाद बनाने के लिए मैंगनीज का उपयोग होता है। इसके अन्य उपयोग में रासायनिक उद्योग में ब्लीचिंग पाउडर, जंतु कीटनाशक एवं शुष्क शुष्क बैटरी यानी जो सूखी बैटरी एवं तथा टाइल्स बनाने में मैंगनीज का उपयोग होता है। इसके उपरांत चमड़ा उद्योग, कपड़ा उद्योग, दिया सलाई उद्योग, फोटोग्राफी, चिनाई मिट्टी के बर्तन बनाने में, रंगीन ईंट बनाने में इसका उपयोग होता है। मैंगनीज के मिश्रण में फौलाद की फटे एवं शरिया मतलब सलिया जो है वो स्थिति स्थापकता यानी फ्लेक्सिबिलिटी एवं मजबूताई आती है किसके? मैंगनीज के मिश्रण करने से। तोड़ने या पीसने के यंत्रों को बनाने में तथा फौलाद का उपयोग होता है। उड़ीसा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र एवं गोवा इसके मुख्य उत्पादक राज्य माने जाते हैं। तदुपरांत आंध्र प्रदेश, झारखंड, राजस्थान, गुजरात में भी ये मैंगनीज प्राप्त होता है। अगला धातुओं में दिया गया कॉपर। कॉपर जो है कह सकते हैं महंगा धातु एक है जिसे लोग यूज भी करते हैं। तांबे का उपयोग आदिकाल से ही किया जा रहा है। मनुष्य को सर्वप्रथम उपयोग में आई हुई यह धातु थी। कौन? तांबा। इसके मिश्रण इसके मिश्रण होने के गुण के कारण इसका महत्व अधिक है। इसमें से कलाई मिलाकर कांसा बनाया जाता है एवं जस्ता मिलाने से पीतल बनता है। यानी कॉपर के अंदर अगर आप जस्ता मिलाओगे तो पीतल बनेगा, अगर कॉपर में अगर कलाई मिलाएंगे तो क्या बनेगा बच्चों? कांसा बनाया जा सकता है। इसके अधिकांशतः उपयोग जो है वो बिजली के संसाधन बनाने में, टेलीफोन, रेडियो एवं टेलीविजन, रेफ्रिजरेटर एवं एयर कंडीशन यानी एसी जैसे आदि साधनों को बनाने में इसका उपयोग अधिक होता है। तथा यह विद्युत का सुवाहक भी होता है जिसमें विद्युत धारा जो है वो आसानी से प्रवाहित की, की जा सकती है बहुत बड़ी मात्रा में। आगे दिया है, इसके उपरांत जंतुनाशक दवाओं, स्फोटक यानी जो स्फोटक पदार्थ यानी फोड़ने वाले पदार्थ जो हैं वो रंगीन कांच, सिक्के एवं छपाई काम में भी ये उपयोग होता है। भारत में तांबे का उपयोग करने वाले मुख्य राज्य है वो झारखंड, मध्य प्रदेश एवं राजस्थान है। इसके उपरांत सिक्किम एवं आंध्र प्रदेश में भी प्राप्त होता है। उत्पादन करने वाले जो राज्य हैं यानी कहाँ कहाँ से जो है वो तांबे आते हैं। बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश एवं झारखंड में भी तांबा प्राप्त होता है। अगला बच्चों दिया बॉक्साइट। दो आपको पता है एल्यूमिनियम का दूसरा नाम जो है वो बॉक्साइट है, जिसका सूत्र जो होता है A L two O three, aluminium oxide, जिसे बॉक्साइट भी कहा जाता है। यह धातु एल्यूमिनियम की कच्ची धातु है। सर्वप्रथम 1881 में फ्रांस के लिए बॉक्स के पास से मिली थी। बॉक्साइट में से एल्यूमिनियम प्राप्त किया जाता है। इसके विशिष्ट गुण के कारण इसका विविध उपयोग है एल्यूमिनियम, जैसे कि बारिश के समय जंग नहीं लगता है इसके अंदर, और हल्की धातु भी होती है लेकिन महंगी होती है। यह वजन में हल्की, मजबूत, टिकाऊ एवं विद्युत का सुवाहक, जंग प्रतिरोधक एवं सरलता से पीटा जा सकता है। इसका उपयोग गृह उद्योग के बर्तन, बिजली के साधन, रंग एवं हवाई जहाज को बनाने के लिए बनाने में अधिक प्रमाण में इसका उपयोग होता है। भारत में उड़ीसा, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, झारखंड, गुजरात में बॉक्साइट मिलता है। यह खनिज के डेक्कन ट्रेप के भूस्तरीय संरचना वाले प्रदेश में मिलता है। उत्तराखंड में रांची, गुजरात में जामनगर, भावनगर, जूनागढ़, अमरेली, सूरत एवं साबरकांठा जिले में से बॉक्साइट जो है यानी एल्यूमिनियम जो है कच्ची धातु उसकी प्राप्त होती है। अगला धातु हमें दिया गया अभ्रक, जिसका ENGLISH का नाम है यहाँ पे कह सकते हैं तो मीका। विश्व में भारत जो है वो अभ्रक के उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है। अभ्रक अग्निरोधक एवं विद्युत का अवाहक है। अवाहक होने से इसका उपयोग बिजली के साधनों को बनाने में किया जाता है, यानी कह सकते हैं जिस पे करंट नहीं लगता हो ऐसी चीज, जैसे कि बिजली की motor, dynamo, radio, telephone, motor गाड़ी, हवाई जहाज इत्यादि के बनावट में ये उपयोगी है। भारत में बिहार, झारखंड, आंध्र प्रदेश, राजस्थान अभ्रक के उत्पादन के मुख्य राज्य हैं, जिसमें ज़्यादा अधिक प्रमाण में अभ्रक प्राप्त होता है। इसके उपरांत कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु में से भी अभ्रक प्राप्त होता है। भारत में माइक्रोवाइट नामक अभ्रक का विशाल भंडार मिला है। आगे हमें दिया है ली, लीड, यानी जिसे हम सीसा कहते हैं, कांच वगैरह। तो सीसे की धातु को गैलेना कहा जाता है। यह मुलायम एवं वजन में भारी होती है। इसका उपयोग मिश्र धातु बनाने में, बिजली के तार, उसके बाद रंग, शस्त्र, कांच, रबड़ एवं स्टोरेज बैटरी की बनावट में इसका उपयोग होता है। भारत में सीसा अधिकतर राजस्थान, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु राज्यों में से प्राप्त होता है। पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ओडिशा, महाराष्ट्र, मेघालय, सिक्किम जैसे राज्यों में से सीसा जो है वो प्राप्त होता है। सीसे का उत्पादन यहाँ पे खूब अधिक प्रमाण में होने के बावजूद यह अधिक आवश्यकताएं पूरी नहीं कर पाता है। इसे विदेश में से आयात करना पड़ता है हम लोगों को। अगली धातु यहाँ पे दी गई है हमें चूने का पत्थर बच्चों यहाँ पे हमें दिया गया, जिसे हम लाइम स्टोन भी कहते हैं। चूने का उपयोग जो है वो सीमेंट बनाने में बड़े पैमाने पर इसका उपयोग होता है। तदुपरांत यह लोहा को गलाने में एवं रासायनिक उद्योग, सोडा ऐश, साबुन, रंग, रसायन, भवन निर्माण, साथ ही कागज एवं चीनी के शुद्धिकरण में इसका उपयोग होता है। देश में 70% चूने का उत्पादन करने वाले राज्य जो हैं वो, जिसमें आंध्र प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश एवं गुजरात एवं तमिलनाडु का समावेश होता है, जहां से चूने के पत्थर का 70% यहाँ पे उत्पादन होता है इन पांच राज्यों से। उसके बाद इसके उपरांत छत्तीसगढ़, कर्नाटक, महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश चूने का पत्थर उत्पादन करने वाले अन्य राज्य हैं। गुजरात के मुख्य उत्पादक जिलों में से जूनागढ़, जामनगर, कच्छ, अमरेली एवं खेड़ा माने जाते हैं। बनासकांठा, मेहसाणा, साबरकांठा, वडोदरा, पंचमहल, भरूच, नर्मदा, सूरत, भावनगर एवं राजकोट आदि जिलों में से चूने की चट्टान पाई जाती हैं। साथ ही जामनगर जिले में प्राप्त होने वाले चूने के पत्थरों में से 97% चूने का तत्व मिलता है, यानी 3% ही कह सकते हैं एक्स्ट्रा चीज मिलती है, खराब चीजें। अगला खनिज दे दिया गया शक्ति संचालन कह सकते हैं, संचालन शक्ति के खनिज। किसी भी देश के आर्थिक विकास की नींव जो है वो संचालन शक्ति के खनिज जो है वो महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। वे राष्ट्र, वे उद्योग एवं अर्थतंत्र को चलन चलयान मतलब यहाँ पे बनाए रखते हैं। साथ ही बच्चों, क्योंकि अगर किसी की भी आर्थिक शक्ति अगर क्या हो जाए यहाँ पे खराब हो जाए तो वहाँ पे बहुत बड़ा प्रभाव उसको पड़ सकता है। यानी बच्चों जो संचालन शक्ति के जो खनिज हैं, अगर वहाँ पे संचालन शक्ति के खनिज अगर नहीं होंगे तो वहाँ पे उसके अर्थतंत्र को वो चलन यानी चलाए नहीं रख पाएंगे, यानी बिजली की पूर्ति नहीं कर पाएंगे, जिससे फिर कारखाने वगैरह सब बंद हो जाएंगे और आर्थिक व्यवस्था चौपट हो जाएगी किसी भी देश की। अब कौन किस किस का समावेश होता है इसके अंदर, तो वो देखते हैं यहाँ पे कोयला, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस एवं अणु खनिजों का समावेश इसके अंदर होता है। संचालन शक्ति के संसाधनों का वर्गीकरण। शक्ति के संसाधनों का अलग अलग तरह से वर्गीकरण किया जाता है, जैसे कि परंपरागत एवं बिन परंपरागत शक्ति के संसाधन एवं व्यापारिक एवं बिन व्यापारिक शक्ति संसाधन। कोयला, खनिज तेल, प्राकृतिक वायु एवं अणु खनिज जो है वो परंपरागत या व्यापारिक संसाधन माने जाते हैं। यह पुनः अप्राप्य शक्ति संसाधन भी हैं। इन खनिजों का उपयोग कर विद्युत प्राप्त किया जाता है, जिसमें जल ऊर्जा जो कह सकते हैं डैम के अंदर टरबाइन लगाकर उत्पन्न किया तो जल ऊर्जा, पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा, बायोगैस, भूतापीय ऊर्जा एवं जारी ऊर्जा बिन परंपरागत शक्ति यहाँ पे का समावेश संसाधन है। और पुनः अप्राप्य संसाधन माना जा सकता है कि लकड़ियाँ, कोयला, जलाऊ लकड़ी, गोबर, पेट्रोलियम वगैरह एवं गोबर के कंडे जो बिन व्यापारिक शक्ति के संसाधन माने जाते हैं अथवा तो है भी। अगला हमें यहाँ पे दिया कोयला। प्राचीन काल में मनुष्य कोयले का उपयोग शक्ति संसाधन के रूप में करता आया है, यानी पुराने समय से। यह प्रश्न होगा कि कोयला पृथ्वी के भूगर्भ में किस प्रकार बना होगा। प्राचीन समय में पृथ्वी पर जंगलों का जो साम्राज्य जो है यहाँ पे पृथ्वी के गर्भ में होने वाली आंतरिक संचलन क्रिया के कारण ये वनस्पति पृथ्वी के गर्भ में दब गई और इसके परिणाम स्वरूप आंतरिक गर्मी एवं दबाव के कारण कार्बन तत्व वाले वृक्षों एवं प्राणियों का मंद दहन होता गया। इससे वनस्पतियों में से रूपांतरित होने वाला कोयला बना। लगभग 25 वर्ष 25 करोड़ वर्ष पहले का समय कार्बोनिफेरस समय अंतराल के रूप में माना गया। इस दौरान वृक्षों का धीरे धीरे मंद दहन होने से इनका कार्बन तत्व वाले कोयले में रूपांतरण होता गया।
उसके बाद भाप तंत्र की खोज से कोयले का उपयोग बढ़ता गया। इससे रेल एवं पानी की जगह में से परिवहन के साधनों का उपयोग सरल बनता गया। फिर विद्युत की खोज से ताप विद्युत के उत्पादन में कोयले का महत्वपूर्ण खनिज बनता गया। आगे दिया है, कोयले में से कुछ उप उत्पादन भी मिलते हैं, जैसे कि डामर, अमोनिया गैस, अमोनिया सल्फेट एवं बेंजोल यानी बेंजोइन, उसके बाद एवं क्रूड ऑयल भी हमें प्राप्त होता है। यह प्रस्तर चट्टानों में से प्राप्त होता है। कार्बन के आधार पर कुल चार प्रकार है, यानी कार्बन के तत्व के आधार पर कुल चार प्रकार में उसे बांटा गया है कोयले को। पहला इंथ्रेसाइट कोयला, दूसरा बिटुमिन कोयला, चौथा लिग्नाइट कोयला एवं पीट कोयला। ठीक है, इस तरह कुल चार प्रकार में बांटा गया है। आगे दिया हमें दिया भारत में कोयले का भंडार। भारत में कोयला उत्पादन करने वाले मुख्य राज्यों में झारखंड, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश एवं जम्मू कश्मीर है। तदुपरांत उसके उपरांत कह सकते हैं राजस्थान, तमिलनाडु, आसाम एवं गुजरात भी कोयले का उत्पादन करते हैं। गुजरात में खनिज कोयले के क्षेत्र में कच्छ, भरूच, मेहसाणा, भावनगर एवं सूरत है। यहाँ से लिग्नाइट कोयला जो है वो प्राप्त होता है। आगे खनिज तेल यानी पेट्रोलियम, यह रेती पत्थर एवं चूना पत्थर एवं सेल आदि प्रस्तर चट्टानों से क्या है हमें प्राप्त होता है, मिलता है। प्राचीन समय में कोयले की रचना की तरह पृथ्वी पर के प्राणी जो है वो भूगर्भ में दबे एवं उनका हाइड्रोकार्बन्स में रूपांतरण हो गया। यह स्वरूप लगभग प्रवाही स्वरूप में था। आंतरिक संचालनों के परिणाम स्वरूप उस समय के स्तर धीरे धीरे भूस्तर की ओर उठने उठते गए एवं कुछ समुद्र के तल में आए तो कुछ भूगर्भ में ऊपर आते गए। भारत में अठारह में असम में तेल के कुएं खोदे गए और अठारह सौ सड़सठ में माकुम असम में खनिज तेल प्राप्त हुआ। इसके उसके बाद भारत में अन्य स्थलों में खनिज तेल के भंडार हमें प्राप्त हुए। भारत के खनिज तेल के भंडारों में कुल पांच विभागों में बांटा गया है। पहला उत्तर पूर्व के तेल के तेल वाले क्षेत्र, गुजरात के तेल क्षेत्र, बॉम्बे हाई बॉम्बे हाई के तेल क्षेत्र, पूर्व किनारे के तेल क्षेत्र और पांचवा है और आखिरी राजस्थान के तेल के क्षेत्र। यानी बच्चों हम कह सकते हैं तेल के क्षेत्रों को कुल पांच भागों में बांटा गया है, जिसके अंदर यहाँ पे हम गुजरात के तेल क्षेत्र के विषय में अध्ययन करेंगे। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद यानी आज़ादी मिलने के बाद अठारह उन्नीस सौ अट्ठावन में गुजरात के खेड़ा जिले में लुड़ेच में सर्वप्रथम खनिज तेल प्राप्त हुआ। इसके बाद अंकलेश्वर, महसाणा, कलोल, नवागाम, कोसंबा, साणंद, अहमदाबाद, गांधीनगर, वडोदरा, भरूच एवं भावनगर में खनिज तेल प्राप्त हुआ। खनिज तेल का शुद्धिकरण किस प्रकार होता है? भारत में रिफाइनरियां गुवाहाटी, बरौनी, कोयली, कोचीन, चेन्नई, मथुरा, कोलकाता एवं हल्दिया का समावेश होता है। विश्व का सबसे बड़ा खनिज तेल शुद्धिकरण संकुल जो है वो गुजरात के जामनगर में आया हुआ, यानी दुनिया का सबसे बड़ा जो खनिज तेल का संकुल है, शुद्धिकरण का जो संकुल है, यानी जहाँ पे उसका पूरा सब बनाया गया है कंपनी वगैरह, वो गुजरात के जामनगर में आया आया हुआ है। तो ये बच्चों एक मार्क्स का सवाल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट जो आपको पता होना चाहिए। अगला दिया प्राकृतिक गैस यानी नेचुरल गैस। प्राकृतिक गैस खनिज तेल के साथ संलग्न है, यानी जो जो खनिज तेल यानी जो पड़ा पेट्रोलियम उसके साथ ही जुड़ी हुई है, इसमें से अलग होकर बाहर निकलती, यानी जब हम जमीन में से यहाँ पे पृथ्वी के भूगर्भ में से प्राकृतिक गैस को, सॉरी, जब हम खनिज तेल को प्राप्त करते हैं उसमें से अलग करने पर ही हमें प्राकृतिक गैस मिलती है। यह सस्ता एवं प्रदूषण रहित ऊर्जा का स्रोत होता है, जैसे एलपीजी हो गया और सीएनजी वगैरह हो गया, ये सारी गैसें प्राकृतिक गैस में समावेश होता है। उसके बाद हमारे देश में प्राकृतिक गैस के भंडार खंबात बेसिन, कावेरी बेसिन, जैसलमेर, राजस्थान में प्राप्त हुए हैं। गुजरात का अंकलेश्वर खनिज तेल एवं प्राकृतिक गैस के भंडार वाला क्षेत्र माना जाता है अंकलेश्वर। इसलिए आप कह सकते हैं कि अंकलेश्वर में और भरूच में बहुत सारे इंडस्ट्रीज वगैरह आए हुए हैं, खासकर अंकलेश्वर के अंदर। अगला बच्चों हमें दिया गया है ऊर्जा के बिन परंपरागत साधन, कोयला एवं खनिज तेल के जैसे शक्ति के संसाधन यहाँ पे मर्यादित भंडार उपलब्ध हैं। इसे लंब यानी लंबे समय तक बचा कर रखने के लिए इसका विकल्प खोजने के प्रयत्न आरंभ हुए हैं। इसके विकल्प स्वरूप पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, बायोगैस, ज्वारीय ऊर्जा एवं भूतापीय ऊर्जा का समावेश होता है। ये सभी ऊर्जा स्रोत जो हैं वो ऊर्जा के साथ संसाधन हैं। कुछ लोग इसे अटूट शक्ति संसाधन के रूप में बताते हैं, यानी बिन परंपरागत ऊर्जा के साधन। विश्व के देशों में इन क्षेत्रों में कदम उठाए गए हैं। यूएस, रूस, फ्रांस, कनाडा, उसका ऑस्ट्रेलिया, नीदरलैंड एवं जापान आदि देश इस दिशा में असरकारक रूप से आगे बढ़ रहे हैं। उन्नीस सौ इक्यासी में ऊर्जा के अतिरिक्त स्रोत आयोग commission for additional source of energy यानी सी ए एस कैश की रचना की गई। गुजरात में गुजरात एनर्जी डेवलपमेंट एजेंसी यानी गेडा, यहाँ पे गेडा गुजरात ऊर्जा विकास संस्था इस दिशा में कार्य करती है। उसके बाद अगला दिया हमें सौर ऊर्जा यानी सोलर एनर्जी।
सूर्य पृथ्वी सतह पर ऊर्जा का मूल स्रोत माना जाता है। वह वर्ष दरमियान अधिक दिन प्रकाशित रहता है, यानी पूरे वर्ष के दरमियान जो सबसे ज़्यादा दिन प्रकाशित रहने वाला क्या है? सूरज ही है। सौर ऊर्जा के कारण समग्र पृथ्वी पर जीवावरण जो है वो जीवांत यानी जीवित रहता है। सौर ऊर्जा की तकनीक तकनीक के द्वारा भारत में काफ़ी प्रगति हुई है। सोलर कुकर का उपयोग रसोई बनाना एवं सोलर हीटर का उपयोग पानी को गर्म करना एवं सोलर पैनल के द्वारा बिजली उत्पन्न की जाती है। गुजरात देश का सर्वाधिक सौर ऊर्जा प्राप्त करने वाला राज्य है, यानी गुजरात जो है वो पूरे हमारे भारत देश का सर्वाधिक सौर ऊर्जा प्राप्त करने वाला राज्य है। गुजरात ऊर्जा विकास एजेंसी यानी गेटा जो है वो वडोदरा के पास 10 टन की क्षमता वाले सौर शीतागार स्थापित किया गया है। वर्तमान समय में बिजली बिजली बिना के गांवों में रोड लाइट एवं खेतों में सिंचाई एवं टीवी के लिए सौर पैनल्स लगाई गई हैं। गुजरात में भुज के पास माधापर माधापर में समुद्र के खारे पानी का डिसोलिनेशन यानी डिश डिसएलिनेशन प्रोसेस जो है, यानी खारे पानी से मीठा पानी बनाने की क्रिया करने के लिए सौर ऊर्जा प्लांट लगाया गया है। आज जो है वो देश में सौर ऊर्जा बचाने वाले उपकरण का उपयोग यहाँ पे प्रचलन जो है वो बढ़ा है। तो बच्चों यहाँ पे डिश एलिनेशन एक प्रोसेस होता है जिसके अंदर समुद्र के जो खारे पानी को यहाँ पे गर्म करके मीठे पानी में रूपांतरण किया जाता है, तो उस प्रोसेस को डिश एलिनेशन प्रोसेस कहा जाता है। अगला बच्चों हमें दिया गया पवन ऊर्जा, वाइंड एनर्जी। पृथ्वी की सतह पर सूर्य ऊर्जा वर्षा यहाँ पे मतलब वर्ष आता है और वर्तमान में मतलब वातावरण में उत्पन्न होने वाली भारी एवं कम दबाव के कारण पवन जो है वो हटा मतलब पवन जो है वो हवाएं उत्पन्न होती है। हमारे देश में समुद्री किनारे एवं खुले प्रदेशों में पवन चक्की के द्वारा पवन ऊर्जा प्राप्त की जाती है। विश्व में भारत पवन ऊर्जा प्राप्त करने वाला पांचवा देश बना है, यानी कह सकते हैं पवन ऊर्जा प्राप्त करने वाला जो है पूरे देश में, पूरे विश्व के अंदर पांचवा स्थान हमारे भारत का है। भारत में पवन ऊर्जा प्राप्त करने वाले राज्यों में गुजरात, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश एवं केरल राज्यों का समावेश होता है। गुजरात में जामनगर, तांबा गांव, लांबा गांव में एक कच्छ में मांडवी के किनारे विंड फार्म जो है वो कार्यरत है। देवभूमि के द्वारका, जामनगर, कच्छ, राजकोट, पोरबंदर आदि जिलों में ऊंचाई पर पवन चक्कियां लगाकर विद्युत ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। अगला हमें दिया बायोगैस। बायोगैस के उत्पादन में काम बिना के कृषि पदार्थ, गन्ने का खोई यानी जो छाल निकलता है वो, अन्य वनस्पति, गोबर एवं मनुष्य के मलमूत्र का समावेश होता है बायोगैस के अंदर। इन पदार्थों के सड़ने से मीथेन जो है वो मीथेन गैस जो है वो मुक्त होती है, यह दहनशील होती है यानी इसे जलती ज़्यादा है।
और इसके उपयोग के बाद विषाणु जो विषाणु जो होते हैं वो बिना की कीमती खाद प्राप्त होता है। इस तरह ऊर्जा और खाद दोनों प्राप्त किए जा सकते हैं बायोगैस में से। यह ऊर्जा प्राप्ति का बिन परंपरागत शक्ति का संसाधन है। सौर ऊर्जा एवं बायोगैस दोनों शक्ति संसाधन भारतीय गांवों के परंपरागत शैली को बदल सके ऐसे हैं। ग्राम क्षेत्रों की स्वच्छता में वृद्धि होती है और इससे घरेलू ऊर्जा में कमी जो है वो दूर हुई है। उत्तर प्रदेश गुजरात बायोगैस के उत्पादन में प्रथम एवं द्वितीय स्थान है, यानी पहला बायोगैस के उत्पादन में पहला उत्तर प्रदेश और दूसरा जो है वो भारत का, मतलब भारत के अंदर है, इन दो राज्यों का दूसरा पहला और दूसरा स्थान है, दूसरा गुजरात का है। गुजरात में सिद्धपुर के मैथान में सबसे बड़ा आदर्श बायोगैस प्लांट बनाया गया है। यह सामुदायिक रूप से चलाया जाता है। अहमदाबाद में दस क्रोई तहसील के सदातल एवं बनासकांठा के दांतीवाड़ा में बायोगैस जो है वो कार्यरत हैं। तदुपरांत व्यक्तिगत एवं सामूहिक स्वरूप में बायो प्लांट की स्थापना का उपयोग बढ़ाया जा रहा है हमारे देश के अंदर। अगला पॉइंट बच्चों हमें दिया भूतापीय ऊर्जा, यानी जमीन के अंदर जो गर्माहट जो है, ताप जो है, उसके उस उसकी ऊर्जा यानी जियोथर्मल एनर्जी। पृथ्वी की सतह पर पृथ्वी की भूगर्भीय ऊर्जा गर्म फुव्वारे या गर्म पानी के झरने के स्वरूप में बाहर आती है। गर्मी के कारण यह भाप में बदलती है। भाप पर दबाव के कारण दबाव के कारण मैग्मा के स्वरूप में आने से भूगत यानी भूमिगत जल में से ऊर्जा प्राप्त होती है, जिसका उपयोग कर भूतापीय ऊर्जा प्राप्त की जाती है। गुजरात में लशुंद्रा, उनाई, टूवा एवं तुलसी श्याम में गर्म पानी के झरने आए हुए हैं। इसमें से भूतापीय उष्मा ऊर्जा मिलने की संभावना है। अगला दिया है ज्वारीय ऊर्जा यानी टिडल एनर्जी। सूर्य एवं चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के कारण पृथ्वी की सतह पर आए हुए अधिकांश समुद्रों में ज्वार भाटे की सतत प्रक्रिया चलती रहती है। पानी की इस शक्ति का उपयोग कर मनुष्य ने बिजली प्राप्त करने का प्रयत्न किया। ज्वार के पानी में शक्ति अधिक होती है, इसके साथ टरबाइन लगाकर विद्युत शक्ति प्राप्त की जाती है। 1910 में फ्रांस में ज्वार भाटा की सहायता से बिजली प्राप्त करने की योजना शुरू हुई, यानी सर्वप्रथम 1910 के अंदर फ्रांस में ज्वार भाटा की सहायता से बिजली प्राप्त करने की योजना शुरू हुई है। भारत में विशाल समुद्री किनारे होने से ऊर्जा प्राप्त करने की संभावना बड़ी है। गुजरात के कच्छ खंबात की खाड़ी में इस योजना का प्रारंभ किया गया। खनिज संरक्षण मनुष्य जाति के अस्तित्व एवं विकास के लिए खनिज आवश्यक है। मनुष्य को खनिज संरक्षण के संदर्भ में कुछ तथ्यों पर विचार करना जरूरी है। संरक्षण किसे कहते हैं? खनिज का मित व्ययिकता पूर्ण एवं सुनियोजित उपयोग अर्थात खनिज का संरक्षण, यानी कह सकते हैं मितव्ययिता पूर्वक खनिज का उपयोग करना एवं सुनियोजित पूर्वक उसका उपयोग करना, यह खनिज का संरक्षण कहलाता है। आज प्रत्येक राष्ट्र अपने विकास के लिए निर्यात बढ़ाने में प्रयत्नरत हैं। साथ ही निर्यात बढ़ाकर विदेशी मुद्रा प्राप्त करने के लिए खनिजों का अनियंत्रित उपयोग हो रहा है, इससे खनिज संरक्षण जरूरी बना है। अगला पॉइंट दिया हमें खनिज संरक्षण के उपाय, यानी खनिज के संरक्षण के कौन-कौन से उपाय हम कर सकते हैं यानी खनिज को बचाए रखने के लिए। तो पहला यहाँ पे दिया योग्य योग्य तकनीक का उपयोग। खनिज प्राप्त करने के लिए योग्य तकनीकी का उपयोग किया जाए तो खनिज का दुर्व्यय यानी जो दुरुपयोग होता है, जो व्यय जो होता है वो रुकेगा। नंबर टू, पुनःचक्र। लोहा, तांबा, एल्यूमिनियम एवं कलई के अनुपयोगी भंडार को पुनः उपयोग में लेना। उसके बाद तीसरा पॉइंट दिया खनिज का वैकल्पिक उपयोग। अल्प मात्रा में यानी कम मात्रा में प्राप्त होने वाले खनिजों का विकल्प, मतलब यहाँ पे विकल्प, दूसरा विकल्प खोजना चाहिए। बिजली के स्थान पर सौर ऊर्जा, तांबे के स्थान पर एल्यूमिनियम एवं पेट्रोल के बदले सीएनजी का हमें उपयोग करना चाहिए, यानी जो गाड़ी वगैरह में आती है सीएनजी गैस वो। चौथा में दिया बिन परंपरागत साधनों का उपयोग, जैसे जल, सौर, पवन, बायोगैस एवं बिन परंपरागत साधनों का, मतलब जैसे बिन परंपरागत साधनों का उपयोग हमें बढ़ाना चाहिए, जिससे हम खनिज का संरक्षण कर कर पाएंगे सरलता से। नंबर फाइव, टिकाऊ विकास यानी पोषण क्षम। पर्यावरण की गुणवत्ता बनाए रखकर भविष्य की पीड़ितों पीढ़ियों को शुद्ध पर्यावरण की भेंट देना एवं प्रदूषण मुक्त पर्यावरण प्राप्त करना। नंबर सिक्स और आखिरी कह सकते हैं, खनिज के अनुमानित भंडार निश्चित हो, उसके बाद उसका आयोजन पूर्ण उपयोग हो तो अधिक लंबे समय तक उसका उपयोग किया जा सकता है। यानी जैसे पेट्रोल, डीजल, इन सब का भंडार हमें सीमित है तो उनका आयोजन पूर्वक उनका उपयोग करना चाहिए और इस वजह से हम लंबे समय तक उसका हम उपयोग जो है यहाँ पे कर सकते हैं। आगे बच्चों में दिया गया खनिज संसाधनों का सुरक्षा एवं संवर्धन, हमारा जो संवर्धन जो है वो आवश्यक।